ओम शांती हम सभी के अंदर हीलिंग पावर है अपनी बोडी को हील करने के लिए परकृती को हील करने के लिए और बाकी सभी आत्माओं को भी हीलिंग पावर देने के लिए लेकिन ये हीलिंग एनरजी कैसे पावरफुल हो और वीक कैसे ना हो इसके लिए दो मुख्य बातों का attention रखना है, और वो हैं हमें waste और negative thinking से बिल्कु किनारा कर लेना है, अगर waste चलता है मन में, negative चलता है, दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, tension लेते हैं, jealousy है, तो हम healing energy ना अपनी body को भेज सकते हैं और ना दूसरी आत्माओं को भेज सकते हैं हमारी बाड़ी हमारी बाड़ी का एक-एक सैल हम जो vibration create करते हैं जो हम सोचते हैं जो हम feel करते हैं उस पर feed होता है उन्हें catch करता है तो सोचिए अगर negative सोचे तो क्या होगा एक-एक सैल तक वो डर वो negativity वो जा रही है तो तो वो हील नहीं हो सकती। ऐसे ही अगर दूसरी आत्माओं को हम प्यूर फीलिंग्स भेजना चाहते हैं। उन्हें हीलिंग पावर भेजना चाहते हैं ताकि वो सही हो जाएं। तो ये ध्यान रखना हैं। अगर वेस्ट सोच रहे हैं। किसी भी तरीके का negative सोच रहे हैं तो वो हील नहीं हो रहा है। इसलिए अच्छी अच्छी thoughts create करनी हैं, अच्छा feel करना है। चाहे कोई भी situation हो, body का कोई भी situation हो, कोई भी health issue हो, लेकिन negative नहीं सोचना है। अपने आप से बार-बार बात करनी हैं कि अच्छा सोचने से, शुक्राना महसूस करने से, ग्रैटिट्यूट से, एक्सेप्ट करने से, जो हुआ है, शान्ती से उसे स्विकार करना, सोचिए, मेडिटेशन जब हम करते हैं, जब हम भगवान से कनेक्ट होते हैं, जब उनकी प्यार हम अपने अंदर भरेंगे, कितनी हाई वाइब्रेशन्स क्रियेट होंगी, कितनी पावरफुल हीलिंग एनरजी हम में आएगी, कितनी जल्दी यह बोडी भी हील होगी, और यह सब जानने के लिए भ्रह्मा कुमारिस से राजयोगा मेडिटेशन करें, इस नंबर पर वट्सेप करें, और डिटेल्स जानने के लिए, इस यूट्यूब वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, और साथ में जो टेक्स्ट है, उसमें वट्सेप और टेलिग्राम ग्रुप का लिंक भेचा हुआ है, वो आप जरूर चोइन करें, थैंक यू, और शान्ति